Hello everyone, good morning. तो कल वाले लेक्चर में मैंने एक क्वेश्चन छोड़ा था लास्ट में कि if x plus five upon six, five upon seven plus four upon nine equal एक फ्रैक्शन दे रखी है, तो अपने को फाइंड करनी है एक्स की वैल्यू कितनी होगी। ठीक है, तो ये वाले ये वाला क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ा था, आज इसको सॉल्व करते हैं। चलो, तो सबसे पहले क्या करना है, जो अपने को मैंने वही सेम जो मेथड रहा, रहा अपना लास्ट क्लास वाला, कि जो भी फ्रैक्शन दे रखी है इसको सॉल्व करो और फिर इसको इधर ट्रांसफर कर दो। तो इसको सॉल्व करेंगे तो एलसीएम कितना आएगा, सिक्स सेवन नाइन। तो इसमें three six into seven into three, okay seven into nine आ जाएगा। पूरा ही ले लो, six into seven into nine. ठीक है, तो ये कितना होगा, seventy two nine six seven nine. चलो एलसीएम निकाल के देख लेते हैं, एक सेकेंड। सिक्स सेवन नाइन, तो इनका एलसीएम लेंगे तो सबसे पहले दो का जाएगा, इसमें थ्री टाइम आएगा, ये सेवन टाइम, ये नाइन टाइम, ऐसा कैसा। फिर तीन का जा रहा है, तीन से डिवाइड हो रहा है तो ये वन टाइम, ये सेवन टाइम, ये थ्री टाइम। डन। फिर ये वापस तीन का जा रहा है, वन सेवन थ्री, ए सॉरी वन। फिर कितने का जा रहा है, सात का जा रहा है, एक एक एक। तो ये कितना हुआ, three into three into three into seven. Done. तो इधर कितना बचा, twenty seven into seven. Wait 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 wait. हाँ, तो इसका एलसीएम कितना आया यहाँ पे, two into three into two into three into three into seven. तो ये कितना हुआ, आ, छः छः eighteen seven five two seven twelve, one twenty six. Okay, तो इसका एलसीएम आया वन ट्वेंटी सिक्स। ये कितनी टाइम जा रहा है, ट्वेंटी वन टाइम जा रहा है। ट्वेंटी वन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन जीरो फाइव प्लस ये सेवन कितनी टाइम जा रहा है, एटीन टाइम्स। एटीन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, नाइन्टी।
फिर ये कितने टाइम जा रहा है, फोर्टीन टाइम। फोर्टीन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी सिक्स। तो ये कितना हुआ, फिफ्टी सिक्स इक्वल कितना दे रखा है, तो सही एक सौ पच्चीस बटे एक सौ छब्बीस। अब इसका ऐड करो, एक्स प्लस ये कितना आया, हाँ eleven then five one two, two fifty one आया। इधर कितना दे रखा है, दो सौ एक सौ पच्चीस बटे एक सौ छब्बीस। इसको इधर ट्रांसफर कर दो। एक्स इक्वल कितना आया, one twenty five upon one twenty six minus two fifty one upon one twenty six. अभी अपने पास इम्प्रॉपर फ्रैक्शन दे रखी है, अनुचित भिन्न दे रखी है, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं, मिश्र भिन्न में। तो एक बार जाएगा, एक बार जाएगा तो कितना यहाँ पे कितना आएगा, one twenty six one twenty five, मतलब देखो इसको फ्रिक्शन में कैसे चेंज कर देंगे, इम्प्रॉपर में, अनुचित भिन्न में। एक बार जा रहा है एक सौ छब्बीस, इधर पाँच बचा, इधर दो बचा, इधर एक बचा, तो ये कितना हो गया, वन ट्वेंटी सिक्स। तो मैं इसको यहाँ पे ये वाला लिख सकती हूँ, क्योंकि अपनी कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। या तो इसको अनुचित भिन्न में चेंज करो या फिर इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करो, मिश्र भिन्न में। इधर कितना बचा, अपॉन वन ट्वेंटी सिक्स। पहले अपने को क्या करना होता है, ये दोनों इनको सॉल्व करना होता है। तो ये क्या बनेगा, टू माइनस वन प्लस में क्या आएगा, जो ये वाली फ्रिक्शन दे रखी है इसको सॉल्व करना है। तो ये वाली फ्रिक्शन सेम सेम है, माइनस का साइन है, तो ये कितना हो जाएगा, जीरो। तो अपना फाइनल आंसर कितना आ गया, वन। तो एक्स की वैल्यू क्या मिली अपने को, वन। डन। नेक्स्ट क्वेश्चंस करते हैं। नेक्स्ट अलग टाइप के क्वेश्चन है जिनमें क्या करेंगे, देखो बहुत सारी फ्रिक्शन दे रखी होंगी, मे बी अनकाउंटेबल तो नहीं दे रखी होंगी, काउंटेबल ही होंगी बट बहुत सारी होंगी। और उनका एक फॉर्मेट होगा, वो फिक्स फॉर्मेट में रहेंगी, या तो उनमें प्लस माइनस होगा या फिर मल्टीप्लाई होगा। तो अपने को करना क्या है, मैं इसका हेडिंग डाल देती हूँ, solution of special type friction.
डन। तो कुछ स्पेशल टाइप की होंगी, वो टाइप आप देख लेना। मैं पहले क्वेश्चन दे रही हूँ, एक क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं उससे आपको पता लग जाएगा। One minus one by two, one minus one by three, one minus one by four, one minus one by five, one by six, one minus one by seven, eight nine ten तक। ठीक है। तो मैं क्या बता रही हूँ, यदि अपने पास ब्रैकेट में यहाँ पे माइनस वाली फ्रैक्शन होना, प्लस और माइनस, ठीक है, तो उसको तो चेंज करेंगे अपन मल्टीप्लाई और डिवी, डिवीजन में, मतलब गुणा और भाग में चेंज कर देंगे। ठीक है। और यदि अपने पास ये वाली फ्रिक्शन गुणा और भाग में हो, जैसे एक बटे दो इंटू थ्री प्लस एक बटे थ्री इंटू फोर, तो इनको किसमें चेंज करने की ट्राई करेंगे, प्लस माइनस में चेंज करने की ट्राई करेंगे। मतलब ये वाले को plus minus change, plus minus में चेंज करने की ट्राई करेंगे, और जो प्लस माइनस में रहेगी उसको गुना भाग में चेंज करने की ट्राई करेंगे। ठीक है। उससे क्या होगा, अपना क्वेश्चन इजी हो जाएगा और अपन आंसर जल्दी मिल जाएगा। तो इसमें ये नहीं करना कि वही लग, करने लग जाए कि एक में से ये वन बाई टू गया फिर कितना बचा फिर, मतलब ऐसा सब नहीं करना। मतलब इसको मल्टीप्लाई में सॉल्व करना है थोड़ा सा, और मल्टीप्लाई में चेंज करना है। ठीक है। तो मैंने बताया कि प्लस माइनस को अपन चेंज करेंगे। तो पहले क्या करना है, प्लस माइनस को चेंज करना है गुणा और भाग में, और गुणा भाग को चेंज करना है प्लस माइनस में। तो इसको मल्टीप्लाई में कैसे कर सकते हैं, सीधे से इसका एलसीएम ही ले सकते हैं। तो सबसे पहले इसका क्या करो, एलसीएम ले, कितना बचा ये वन बाई टू, मतलब वन में से हाफ गया तो वन बाई टू बचा। फिर इंटू कितना है, ये कितना बचेगा, three minus one two by three. ये कितना बचेगा, थ्री बाई फोर। मतलब सीधी सी बात है, एक में से एक बटे चार जा रहा है, तो सीधा आप क्या करो, एक कम कर दो ऊपर नीचे वाली जो डिफरेंस, नीचे वाली जो संख्या है उससे एक कम कर दो और वो ऊपर आएगी। इधर कितना आएगा, नाइन अपॉन टेन। ठीक है। तो अब क्या करता है अपने को, इधर दिख रहा है ये सब, ये सारे कैंसिल हो रहे हैं, ये इससे कैंसिल हो रहा है, ये इससे कैंसिल हो रहा है, ये इससे हो जाएगा, ये इससे, और इससे पहले वाले कितनी आएगी, एट अपॉन नाइन आएगी, तो ये इससे हो जाएगा, एट वाला इधर कोई आएगा एट उससे हो जाएगा। तो अपने पास बचा क्या, ओनली वन अपॉन टेन। ठीक है। मतलब एक तो पहला डिजिट बच रहा है, एक लास्ट का डिजिट बच रहा है। इसी क्वेश्चन को मैं यहाँ पे one upon one minus one hundred करूँ तो कितना बचेगा, वन अपॉन वन हंड्रेड, क्योंकि बाकी सारे क्या हो जाएँगे, कैंसिल हो जाएँगे। ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। One minus, One minus one by three, one minus one by four, one minus one by five, या लास्ट के वन अपॉन वन प्लस, मतलब स- मैंने जो भी बताया सेम, बस इसमें क्या करा, इसने ये वाला क्वेश्चन ये वाला नहीं लिया, यहाँ से स्टार्ट करा है। तो मतलब इसमें यहाँ से स्टार्ट करा है तो ये वाले स्टेप नहीं आएगी ना, ये वाली कैंसिल हो जाएगी। तो अपना सीधा सीधा आंसर क्या बचेगा, टू अपॉन, मैंने क्या फर्स्ट वाली टर्म कितनी आएगी, two, two upon one hundred. देखते हैं इसको सॉल्व करके, तो इसको क्या करेंगे, two upon three into three upon four into four upon five. यहाँ पे कितना बचेगा, ninety eight upon ninety nine, ninety nine upon one hundred. तो मैंने क्या बताया, फर्स्ट बाकी सारी कैंसिल हो जाएँगी, कौन सी कौन सी बचेगी, फर्स्ट और लास्ट टर्म, ये इससे हो जाएगी, ये इससे हो जाएगी। तो कितना बचा, two upon one hundred equal one upon fifty. Done. तो मैंने दो माइनस के क्वेश्चन लिए हैं, उसको मल्टीप्लाई में चेंज किया है। ऐसा नहीं है कि जो माइनस के हो उसको भाग में चेंज करना है, ऐसा कुछ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं जो एडिशन का है। ठीक है, प्लस, तो ये कितना है, one plus one by two, one plus one by three, one plus one by four. अब इसमें क्या दिख रहा है, इसमें एक ऐड हो रहा है, उसमें एक में से माइनस हो रहा था, तो एलसीएम ले टू, मतलब ऊपर एक बढ़ के आएगा, उसमें एक घट के आ रहा था, तो ये कितना हो जाएगा, three by two, one plus है तो ये फोर बाई थ्री, ये फाइव बाई फोर, और फिर सिक्स बाई फाइव, फिर seven by seven by six. Then यहाँ कितना आएगा, one twenty one upon one twenty, और इधर कितना वन वन नाइन बचेगा ना, वन वन नाइन अपॉन, इधर एक बढ़ के, क्योंकि वन प्लस होगा ना, इससे आगे वाली संख्या कौन सी होगी, यही तो होगी, one plus one upon one one nine. तो इसका एलसीएम लेंगे वन वन नाइन और एक ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, one twenty upon one one nine. अब इसमें कैंसिल क्या क्या हो रहा है, ये वाला इससे कैंसिल हो रहा है, ये वाला इससे कैंसिल हो रहा है, ये वाला इससे कैंसिल हो रहा है, ठीक है, ये वाला इससे कैंसिल हो रहा है, सेवन इससे कैंसिल हो जाएगा, फिर ये वाला इससे हो जाएगा, ऐसे करके वन ट्वेंटी, ये वाला इससे एंड ये वाला इससे कैंसिल हो जाएगा। तो अपने पास क्या क्या बचा, फर्स्ट टर्म का तो हर बचा, और सेकंड लास्ट टर्म का क्या बचा, अंश बचा। ठीक है, चाहे कितनी भी बड़ी संख्या दे दे एडिशन में ऐसे वाला कैंसिल होगा, ये रटना नहीं है, आप थोड़ा सा सॉल्व करोगे तो अपने आप आ जाएगा। और इतने हैवी क्वेश्चंस भी नहीं है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है one minus one by three, one minus one by four, one minus one by five, कहाँ तक गया, one minus one upon n. Done. तो यहाँ से क्या आया, वही एलसीएम लेना है। एलसीएम लेगो, माइनस है, वन में से वन कैंसिल, वन में से वन बाई थ्री माइनस हो रहा है, तो मैंने क्या बताया था, सीधा सीधा आप क्या करो, नीचे वाले से एक कम कर दो, टू अपॉन थ्री। इधर क्या बचेगा, एलसीएम करके देख लो या फिर ये वाला काम कर लो, ये ऊपर एक कम कर दिया थ्री अपॉन फोर, क्योंकि हर तो वैसा का वैसा आएगा फोर अपॉन फाइव। इधर कितना बचेगा, एक कम इससे, यदि एन माइनस टू है, सॉरी वन है, तो इससे एक कम और, मतलब n minus one minus one. अब कैंसिल करो तो ये कैंसिल हो गया, ये फोर से फोर कैंसिल हो गया, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल हो गया, तो क्या बचा, पहले की पहले वाली टर्म और लास्ट की हर वाली टर्म। ठीक है, डन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा two minus one by three, two minus two by three, sorry three by five, three upon five, two minus five upon seven, two minus nine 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 seven upon triple nine. ठीक है, वही क्वेश्चन अपना माइनस में दे रखा है तो इसको मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे या फिर भाग में। तो मल्टीप्लाई में तो इसको क्या करो, एलसीएम ले लो, सिक्स माइनस वन कितना बचा, फाइव अपॉन थ्री। इधर ten minus seven, ten minus इधर सेवन अपॉन फाइव, ये फोर्टीन माइनस फाइव कितना बचा, नाइन अपॉन सेवन, राइट। तो इधर कितना बचेगा, इसको मल्टीप्लाई करोगे, इसको टू से मल्टीप्लाई करोगे और नाइन नाइन सेवन इसमें माइनस कर दोगे, तो कितना बचेगा, one zero zero one upon nine nine seven. मतलब एलसीएम लेना है, nine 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 multiply two minus nine nine seven upon nine nine nine. तो ये कितना बचेगा, इधर तो बचेगा nine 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 plus two. Okay, तो इधर कैंसिल कैसे हो रहे हैं, ये वाला इससे हो रहा है, ये वाला इससे हो रहा है, इसकी लास्ट टर्म बचेगी और इसकी ये वाला इससे हो जाएगा, इसकी क्या बचेगी, फर्स्ट टर्म ऊपर वाली अंश वाली, तो one zero one upon three इसका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
प्लस माइनस की काफी कर लिए, मल्टीप्लाई वाले पे चलते हैं, गुना भाग वाले पे। Two into three plus one upon three into four plus dot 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 one upon nine into ten. मतलब नीचे यहाँ पे क्या है, one upon four into five, five into six वगैरह। तो इसका वैल्यू निकालना अपने को, अभी मल्टीप्लाई में है तो यहाँ पे अपने को क्या करना पड़ेगा, ये मल्टीप्लाई में तो अपने को इसको प्लस माइनस में चेंज करना पड़ेगा। अब नीचे अभी अपन ने क्या देखा था कि यदि इसको कैसे लिख सकते हैं, एलसीएम है देखो, वन वन इंटू टू का, टू इंटू थ्री का, इधर एक ज्यादा बढ़ रही है तो सीधा सा है कि यहाँ पे मल्टीप्लाई ऊपर सिर्फ क्या हो, ऊपर तो क्या है इन दोनों का तीन में से एक क्या, इन दोनों का क्या डिफरेंस है और नीचे इन दोनों का मल्टीप्लाई है। मतलब सीधा सीधा है कि ये वाला है अपने पास, यदि ऊपर इसी फ्रैक्शन को अपन सॉल्व करेंगे, इसी भिन्न को अपन सॉल्व करेंगे तभी तो आता है नीचे तो इन दोनों का एलसीएम, और ऊपर क्या आता है three minus two equal one upon two minus two into three. तो ये अपन धीरे धीरे क्वेश्चन सॉल्व करोगे, आप थोड़ा सा माइंड लगाओ लगाओगे तो ये प्रॉब्लम्स नहीं आएँगे कि इसको माइनस प्लस में चेंज कैसे करना है। ठीक है, तो इसको अपन क्या कर सकते हैं, अपने को ऐसा दिखे कि ऊपर डिफरेंस वन आ रहा हो और नीचे इन दोनों का डिफ आ, जो ये दोनों मल्टीप्लाई आ रही हो, मतलब नीचे वाले का डिफरेंस ऊपर हो। तो अपन इसको कैसे करेंगे, one minus one by two plus one by two minus one by three plus one by three minus one by four plus ऐसे ऐसे क्या हो जाएगा, one by nine minus one point ten. तो इधर क्या दिख रहा है अपन ने, आ, इसको जब ब्रैकेट ओपन करेंगे अपन, मतलब इसको ये लिख दिया, इसको ये लिख दिया, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये सारे क्या होंगे, कैंसिल हो जाएँगे, ये इससे, ये इससे, ये माइनस का ये प्लस वाले से, ये यहाँ तक कैंसिल हो जाएँगे। वन बाई टू माइनस के one by sorry one by nine minus के वन बाई नाइन से कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे लास्ट अपना ऑप्शन क्या है, वन माइनस, एक तो ये वाला डिजिट बचा वन और एक माइनस का वन अपॉन टेन, तो ये कितना बच रहा है, नाइन अपॉन टेन, एलसीएम लेके। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसी पैटर्न पे। One upon five into six plus one upon six into seven plus one upon seven into eight, कहाँ तक पूछा है, One upon twenty four into twenty five तक पूछा है। ठीक है, अब अपने को क्या करना है, यहाँ पे भी देखो नीचे सेम इन दोनों को जस्ट आगे वाली नंबर से मल्टीप्लाई है, फाइव सिक्स से है, सिक्स अपने आगे वाले सेवन से है, सेवन एट से है, और ऊपर क्या है इन दोनों का डिफरेंस, मतलब सिक्स माइनस फाइव। तो वही सेम अपने को क्या करना है, इसको भी चेंज कर दो सेम पैटर्न से, one by five minus one upon six plus one upon six minus one upon seven plus one upon seven minus one upon eight. और इधर इसको क्या लिखेंगे, one upon twenty four minus one upon twenty five. इसके पहले वाली डिजिट कौन सी आएगी, one upon twenty three minus one upon twenty four, right. तो इससे ये ये वाले कैंसिल हो जाएँगे, वन सेवन माइनस का वन अपॉन एट प्लस के वन अपॉन एट से ये कैंसिल हो जाएगा। तो क्या क्या बचेगा अपने पास, एक तो पहला वाला टर्म, एक लास्ट वाला टर्म। तो ये कितना हुआ एलसीएम, सॉरी ट्वेंटी फाइव है, तो एलसीएम कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव आएगा। तो five minus one, four upon twenty five. Done. Next question करते हैं। थोड़ा सा चेंज करते हैं अपन क्वेश्चन में। ठीक है, अब जैसे उनमें तो ऊपर ऊपर डिफरेंस एक का था, नीचे वाले संख्या जैसे ये वाला करा है अपन ने लास्ट क्वेश्चन, इसमें इन दोनों का डिफरेंस ऊपर आ रहा है, इन दोनों का डिफरेंस ऊपर आ रहा है, तो अपन सीधा सीधा कर रहे हैं कि भाई one minus one by two, इसमें वन बाई टू में से वन बाई थ्री घटा दो। अब नेक्स्ट यदि अपने पास ऐसे क्वेश्चन आ जाए, देखो question one upon one into four plus one upon four into seven plus one upon seven into three ten plus one upon ten into thirteen plus one upon thirteen into sixteen. तो ये जो मल्टीप्लाई वाले क्वेश्चन है ना, अपने को क्या करना है, इनको सॉल्व करने, इसमें ये तो कर नहीं सकते क्योंकि ये तो कब करते हैं, ये वाला जो मैंने अभी पैटर्न बताया था, one upon one minus one upon four plus one upon four minus one upon seven, ये नहीं कर सकते क्योंकि अपने को ऊपर वाला डिफरेंस, इन दोनों का जो ऊपर वाली संख्या है वो इन दोनों को डिफरेंस नहीं है, इन दोनों का अंतर नहीं है। अब इन दोनों का अंतर सेम आ रहा है, देखो नीचे वाले का एक और चार मतलब तीन का डिफरेंस है। फिर इधर कितने का है, फोर, इन इसमें भी तीन का है, इनमें भी तीन का है, इनमें भी तीन का है और इनमें भी तीन का है। यदि इस वन की जगह थ्री आ जाए अपने पास तो अपने को इजी हो जाता। ठीक है, फिर तो अपन क्या करते, One minus one upon four कर देते हैं, plus one upon four minus one upon seven कर देते हैं, क्योंकि थ्री डिफरेंस इससे तो आ रहा है, बट अपने को यहाँ पे थ्री ना देके वन दे रखा है इसने, ठीक है। तो अपन इसको मतलब यहाँ पे अपने को क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए थ्री लाना पड़ेगा। तो अपन क्या करेंगे, जो ये वाली पूरी क्वेश्चन है इसको तीन बटे तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, गुणा कर देंगे, क्योंकि ये तो वन ही हो गया, इससे तीन बटे तीन से मल्टीप्लाई करने से कोई इफेक्ट नहीं आने वाला। तो फिर तीन थ्री अपॉन थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नई इक्वेशन क्या बनेगी अपनी, three upon one into four, ये बाहर वन अपॉन थ्री मल्टीप्लाई में रहेगा, नीचे वाला थ्री तो अपन रख लेंगे, ऊपर वाले को अंदर भेज देंगे। Three upon four into seven plus three upon seven into ten plus three upon ten into thirteen plus three upon thirteen into sixteen. Done. मतलब अब देखो सेम बन रहा है ना, नीचे वाले का जो अंतर है वो ऊपर आ रहा है, इधर भी नीचे वाले का अंतर ऊपर आ रहा है, थ्री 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 आ रहा है, ठीक है। तो अब अपन इसको इजीली कैसे लिख सकते हैं, one minus one upon four, इसको कैसे लिख सकते हैं, one upon four minus one upon seven, ये कैसे लिखा जाएगा, one upon seven minus one upon ten, plus ये कैसे लिखा जाएगा, three sorry one upon ten minus one upon thirteen, ये कैसे आएगा, one upon thirteen minus one upon sixteen. ये वाले पैटर्न में लिखने के लिए अपने को अंतर इन दोनों के बीच का होना चाहिए, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना, यदि यहाँ पे वन इंटू फाइव दे रखा था, फाइव दे रखा होगा, यहाँ पे फाइव इंटू एट दे रखा हो, सॉरी चार का डिफरेंस दे रखा हो, मतलब नाइन फाइव नाइन दे रखा हो, तो ऊपर चार बनाएंगे, चार से मल्टीप्लाई करने के लिए क्या, अ, चार बनाने के लिए क्या करेंगे, चार बटे चार से गुना कर देंगे, ठीक है। तो ये अपने को क्वेश्चन चेंज करना पड़ेगा ताकि अपना सॉल्यूशन इजी आ जाए। तो ये इससे कैंसिल, ये इससे कैंसिल, ये इससे कैंसिल, ये इससे कैंसिल, सिर्फ क्या बचा अपने पास, फर्स्ट वाली संख्या और लास्ट वाली। तो इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, sixteen minus one fifteen, fifteen upon sixteen. तो ये कितने टाइम, फाइव टाइम कैंसिल हो गया, फाइव अपॉन सिक्सटीन, ये इसका आंसर आ गया। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में थोड़ा सा और अलग है। वन अपॉन ट्वेंटी, इतना बड़ा लाइन, ठीक है। फिर नीचे है वन अपॉन थर्टी, फिर है वन अपॉन फोर्टी टू, फिर है one upon fifty six plus one upon seventy two plus one upon ninety plus one upon one one zero plus one upon one thirty two. क्या तो सबसे पहले ऐसा क्वेश्चन आया इस टाइप का तो अपन को क्वेश्चन को ऑब्जर्व करना है कि इसमें क्या दे रखा है, ठीक है। अब ये कितना, इसमें नहीं पता लग रहा ये क्या है, तो इसको अपन प्लस सीधे सीधे अपने को नॉर्मल फ्रिक्शन दे रखी है, बिन्स दे रखी है, तो अपन इसको क्या करेंगे, चेंज कर देंगे, ठीक है। इसको चेंज करेंगे तो यहाँ पे अपने को क्या दिख रहा है, ये फोर्टी, ये ट्वेंटी है तो ये फोर इंटू फाइव है, ये फाइव इंटू सिक्स दिख रहा है, ये सेवेंटी टू है तो six into seven seventy two, ये seven into eight fifty six, फिर एट इंटू नाइन है, ये नाइन इंटू टेन है। मतलब सेम वही वाला क्वेश्चन बन गया ना, सिर्फ थोड़ा सा यही था कि अपने को इनको चेंज करके देखना है कि किसमें चेंज हो रहा है, एक पैटर्न बन रहा है या नहीं है, उस पैटर्न उस पैटर्न को देखना है। और ये वाला क्वेश्चन अपन ने करा ही था, five into six plus one upon six into seven plus one upon seven into eight, eight into nine, nine ten, ten into eleven, eleven into twelve. ठीक है, ये वाला ये वाला क्वेश्चन करा था अपन ने, आपको ध्यान हो तो। फोर इंटू फाइव, देखो ये वाला five into six, six into seven, eleven twelve तक, वहाँ पे इलेवन इंटू ट्वेल्व तक दे रखा है अपन ने। तो इसमें क्या है, फर्स्ट वाली डिजिट और लास्ट वाली डिजिट बच रही है, तो इसको करेंगे तो फर्स्ट वाली digit one by four minus last वाली डिजिट, आप सॉल्व करके देख लेना, ये वाला बचेगा। इसको चेंज करेंगे तो ये वाला क्वेश्चन करवा चुकी हूँ मैं पीछे, तो ये एलसीएम लेंगे तो ट्वेल्व, ये थ्री टाइम जा रहा है और ये वन टाइम, तो कितना बचा two upon twelve, one upon six. ये इसका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सिर्फ अपने को क्वेश्चन का पैटर्न देखना है कि भाई अपने को कौन से पैटर्न का क्वेश्चन दिया हुआ है, किस किस पैटर्न का क्वेश्चन पूछा हुआ है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है one upon nine plus one upon six plus one upon twelve plus one upon twenty plus one upon thirty plus one upon forty two plus one upon fifty six plus one upon seventy two. अब इसमें देखना है, इसमें अभी अभी अपन ने देखा है कि ये वाला वन अपॉन नाइन ये थ्री इंटू थ्री बन रहा है, ये टू इंटू थ्री बन रहा है, ये थ्री इंटू फोर बन रहा है, फोर इंटू फाइव बन रहा है, ये ये फाइव इंटू सिक्स बन रहा है, मतलब इसको छोड़ के ये वाले सारे पैटर्न में बन रहे हैं। ठीक है, ये सिक्स इंटू सेवन बन रहा है, ये सेवन इंटू एट बन रहा है, ये एट इंटू नाइन। तो इसे क्या करें अपन अपन ने तो पैटर्न, ये तो अपने पैटर्न को गड़बड़ कर रहा है, तो अपन क्या करेंगे, इसको छोड़ देंगे भाई, कोई नहीं है, एक संख्या है वन अपॉइंट नाइन, इसको बाद में वो कर लेंगे, ऐड कर लेंगे। तो इनको तो सॉल्व करें, अब इनको सॉल्व करेंगे तो one upon two into three plus one upon three into four, same वही वाला पैटर्न जो लास्ट वाले क्वेश्चन में अपन ने सॉल्व किया, one upon eight into nine. तो उसमें क्या बच रहा था, वन अपॉन नाइन प्लस पहले वाली संख्या one upon two minus one upon nine बच रहा था। ठीक है, इसको सॉल्व करके देख लेना, यही बचेगा। मेरे याद हो गया ये क्वेश्चंस करते करते। तो सीधा सा है, इसमें ये ये वन अपॉन नाइन क्यों बच रहा था, ताकि इससे कैंसिल हो जाए, तो अपना आंसर कितना आ गया, वन अपॉन टू। क्या आंसर आ गया। डन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन अपन आप आराम से हैंडल कर लेंगे। अब नेक्स्ट एक टाइप का क्वेश्चन और बच गए हैं कि अपने को रिलेशन दे रखा हो कुछ। ठीक है, आ, मतलब अपना अंश और हर, उसमें कुछ रिलेशन दे रखा हो, उस टाइप के क्वेश्चंस अपन कैसे सॉल्व करेंगे। तो रिलेशन वाले क्वेश्चंस में अपन सॉल्व करें तो सबसे बेटर अपना वे रहेगा, मेथड रहेगा, वो सीधा सीधा है कि भाई आप ऑप्शन को उठाओ और देख लो कि कौन सा ऑप्शन इस सिचुएशन को सेटिस्फाई कर रहा है। ठीक है, मैं एक क्वेश्चन लिख रही हूँ, उससे आपको पता लग जाएगा। क्वेश्चन दे रखा है, एक परिमेय संख्या है, परिमेय मतलब रेशनल नंबर। ठीक है, एक परिमेय संख्या है, उसका हर का हर उसके अंश से आठ अधिक है। ठीक है, यदि अंश में सेवेंटीन ऐड कर दें, जोड़ दें, वह हर में एक घटा दें, तो जो संख्या मिलेगी अपने को, परिणाम मिलेगा, वो कितना हो जाएगा, थ्री अपॉइंट टू प्राप्त होता है। ओके, तो वो संख्या क्या है?
ठीक है, अपने को भिन्न पूछी है। <clears throat> अब ऐसे क्वेश्चन करने के लिए अपन क्या करेंगे, ऑप्शन देख लेते हैं अपन पहले। Thirteen upon twenty one, B twenty one upon thirteen, C thirteen upon seven, D seven upon thirteen. ठीक है, ये वाले ऑप्शन अपने को गिवन है इस क्वेश्चन के। अब अपने को ऐसे क्वेश्चन को जो मतलब मेथड एग्जाम के अकॉर्डिंग तो यही कि ऑप्शन देखो और सिचुएशन पुट करवा के देख लो, या फिर अपने को देखना है कि प्रॉपर क्वेश्चन करना है, तो अपने को मानना पड़ेगा कि इसमें एक परिमेय संख्या मतलब अंश बटे हर, भिन्न पूछिए अंश अपॉन हर होगा। अब इसमें क्या दे रखा है कि हर उसके अंश से आठ अधिक है, मतलब यदि अंश मैंने x ले लिया, लेट अंश कितना है, x है, ठीक है, तो हर कितना है, इससे आठ अधिक है, मतलब x plus eight है। फिर आगे वाली सिचुएशन क्या दे रखी है कि अंश में सत्रह जोड़ दें, तो x पहले से x था, इसमें सेवनटीन और ऐड कर दिया, और हर में एक घटा दे, पहले हर कितना था x plus eight, इसमें एक और घटा दिया, ठीक है भाई कर दिया माइनस, तो परिणाम कितना मिलता है, थ्री बाई टू मिलता है। तो कितना मिला अपने को रिजल्ट, थ्री बाई टू मिला। डन। तो संख्या ज्ञात करनी है, मतलब यहाँ से x की वैल्यू ज्ञात करनी है और फिर इसमें पुट कर देना है। तो यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे तो ये कितना होगा, x plus seventeen upon x plus seven equal three upon two. इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, वज्र गुणा करो और इक्वेशन को सॉल्व कर दो। टू एक्स प्लस इसको इधर करेंगे और इसको इधर, thirty four equal three x plus twenty one. Transfer कर दो, three x minus two x और इधर जाएगा, ये कितना बचेगा, thirty four minus twenty one, तो कितना बचा, एक्स इक्वल कितना आया, फोर में से ये थ्री और ये वन, थर्टीन आ गया। और एक्स की वैल्यू थर्टीन आ गई तो भिन्न क्या बचेगी, अब भिन्न क्या बनेगी अपनी, नीचे थर्टीन, इससे आठ अधिक है यार, तो thirteen plus eight equal twenty one, तो ये भिन्न कितनी बनेगी, ट्वेंटी वन बनेगी। ये थोड़ा लेंथी प्रोसेस हो जाता है, मतलब आंसर ही आ गया। अब अपने को क्या करना है, ये वाला मेथड अप्लाई नहीं करना, अपने को सीधा सीधा ऑप्शन उठाना है, सिचुएशन बनानी है, इक्वेशन सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, सिचुएशन बनानी है। सिचुएशन सीधी सीधी दिख रही है कि भिन्न का अंश उसके हर से आठ अधिक है, मतलब जो अंश दे रखा है उससे आठ अधिक। तो सबसे पहले चेक करें, नीचे से ऊपर वाला तो आ ही गया अपना आंसर, नीचे से चेक करते हैं क्या भिन्न में इस आंसर में अंश हर से आठ अधिक है, नहीं इसमें तो कम है हर, आ सॉरी आठ अधिक होना चाहिए। तो ये तो सात है, ये थर्टीन है, तो क्या आठ अधिक है? तो इसमें तो छह ही ज्यादा है, मतलब ये वाला ऑप्शन कैंसिल नहीं हो सकता, ये वाला ऑप्शन। इसमें ट्वेंटी वन, इसमें तो हर ही सॉरी अंश ही ज्यादा दे रखा है, तो ये तो वैसे ही नहीं हो जाएगा, वैसे ही हो जाएगा। इसमें भी कौन सा ज्यादा दे रखा है, अंश ज्यादा दे रखा है हर से, जबकि क्वेश्चन में ऐसा बोला हो पहली लाइन में कि अंश हर से आठ अधिक है, तो ये वाला भी कैंसिल। अब सीधी सीधी बात है, तीन तो ऐसे ही कैंसिल हो गए, तो बचा कौन सा ऑप्शन? फर्स्ट वाला। तो मतलब इस क्वेश्चन की एक लाइन से अपने को आंसर पता लग गया। तो ऐसे अपने को ऑप्शन डिस्कार्ड करने हैं। ऐसे क्वेश्चन इसी टाइप से अपने को सॉल्व करने हैं, इक्वेशन सॉल्व करके इक्वेशन बना के बैठना नहीं है कि भाई इक्वेशन बनाओ फिर उसको सॉल्व करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भिन्न किसी भिन्न के अंश व हर में एक जोड़ने पर भिन्न का मान टू बाई थ्री हो जाता है। अगर अंश व हर में एक घटा दिया जाए तो भिन्न वन बाई टू हो जाती है। तो भिन्न कौन सी है? ये अपना क्वेश्चन है, ठीक है। ऑप्शन इसके दे रखे हैं। फर्स्ट वाला टू बाई फाइव, सेकंड दे रखा है थ्री बाई फाइव, थर्ड दे रखा है, सॉरी सी दे रखा है टू अपॉन सिक्स, और डी दे रखा है इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। ठीक है। तो अपने को देखना क्या है कि भाई भिन्न में अंश व हर में एक जोड़ने पे थ्री टू बाई थ्री हो रहा है, दो बटे तीन हो रही है। तो अपन भिन्न लेते हैं, एक एक ऑप्शन चेक करते हैं कि भाई ये वाली आंसर ये वाले भिन्न है, तो इसमें एक एक जोड़ेंगे अंश और हर में, तो दो बटे तीन हो जाएगी। तो ये इसमें एक एक जोड़ो, तो कितना बचा ये, थ्री अपॉन सिक्स। ये कितना हो रहा है, एक बटे दो हो रही है। नहीं हुआ, मतलब ये वाला ऑप्शन डिस्कार्ड हो गया। वापस इसमें इसमें एक एक जोड़ के देखते हैं, तीन बट इसमें एक जोड़ेंगे तो कितना होगा ये फोर अपॉन सिक्स, मतलब ये बन रहा है टू बाई थ्री। ये बन रही है क्या, ये आगे वाली कंडीशन भी सेटिस्फाई कर रही है ये वाली, नेक्स्ट वाली, कि इसमें एक एक घटा दें तो एक बटे दो बन रहा है। तो इसमें एक माइनस करो, फाइव में से एक माइनस करो, देखते हैं टू अपॉन फोर, ये तो बन रहा है एक बटे दो, मतलब ये वाला दोनों सिचुएशन सेटिस्फाई कर रहा है, दोनों कंडीशन, मतलब ये वाला ऑप्शन सही है। ये वाला कर रहा है या नहीं कर रहा, इसमें एक एक जोड़ो थ्री अपॉन सेवन और एक एक घटाओगे तो एक बटे पाँच बनेगा, तो मतलब ये वाला ऑप्शन डिस्कार्ड हो गया। मतलब अपने को दे क्या रखा था, यदि एक्स अपॉन वाई अपनी अंश भिन्न है तो एक एक जोड़ेंगे तो बन रहा है दो बटे तीन, और एक एक घटाएँगे तो बन रहा है एक बटे दो। ठीक है। फिर अपन क्या करते हैं, इन दोनों ही फ्रिक्शन को सॉल्व करते हैं, इक्वेशंस को, और फिर एक्स और वाई की वैल्यू निकालते, उसके बाद में अपने पास भिन्न आती, तो ये बहुत लेंथी प्रोसेस हो जाता। इसलिए ऐसे क्वेश्चन में सीधा ऑप्शन देखना है अपने को, और ऑप्शन जिस सिचुएशन को सॉल्व कर रहे हैं वो क्या हो गया, आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंश हर से चार अधिक है, कोई भिन्न दे रखी है उसमें, सॉरी चार कम है, अंश जो दे रखा है उसका वो हर से चार कम है। यदि अंश को दो से घटा दिया जाए, यदि अंश में से दो घटा दिया जाए, यदि अंश में से दो घटा दिया जाए वह हर को एक बढ़ा दिया जाए, अंश में दो घटा रहा है वह हर को एक बढ़ा रहा है, तो अंश जो हर है वो अंश का आठ गुना हो जाता है। ठीक है, तो अपने को वो फ्रिक्शन कौन सी है वो ढूंढनी है। क्वेश्चन मैंने शॉर्ट में लिखा है थोड़ा। एक है चार बटे आठ है, बी है तीन बटे सात, सी है दो बटे सात, डी है तीन बटे आठ। अब क्या बोल रहा है, अ, अंश हर से चार कम है, अंश है वो हर से कितना है, चार कम है। यदि अंश अंश हर से चार कम है, यदि हर चार है तो अंश कितना हो गया, हर से चार का मतलब एक्स माइनस फोर। और उसके बाद में क्यों बोल रहा है ये, अंश में दो घटा देते हैं, x minus two, x minus four minus two, दो घटा दिया और हर में एक बढ़ा दिया, एक्स प्लस वन। तो ये कितना हो जाता है, हर का आठ गुना हो जाता है। डन। तो हर अंश का आठ गुना हो जाता है, तो कितना बनता है अपने पास, वन अपॉन एट हो जाता है। ठीक है, तो वो भिन्न कौन सी होगी, तो इसको सॉल्व करते हैं। X minus six, x plus one, इधर वन अपॉन एट, ये कितना हो जाएगा, eight x minus forty, forty eight, इधर एक्स प्लस वन, क्या बचा सेवन एक्स, इधर फोर्टी नाइन, कैसे हो गया, ये सेवन एक्स बचेगा, ये फोर्टी नाइन आ गया, x equal forty nine upon seven, seven, और ये हो जाएगा three mine x minus four upon x, तो ये कितना बचेगा, सेवन माइनस फोर कितना हो गया, थ्री अपॉन सेवन। देखो ठीक है, ये आंसर आ गया, बट अपने को ये वाला मेथड अप्लाई नहीं करना। डन। अपने को करना क्या है, सीधा ऑप्शन लेना है, ऑप्शन में देखना है कि अंश कौन सी भिन्न में अंश है जो हर से चार कम है। इसमें है, फर्स्ट वाले में अंश है हर से चार कम है, हर आठ है अंश चार है। उसके बाद में ये बोल रहा है कि अंश में दो घटा देते हैं, भाई घटाओ दो और हर में एक बढ़ा दो, तो ये कितना बचा, दो बटे नौ। तो वो हर है ना, वो अंश का आठ गुना हो रहा है, कहाँ हो रहा है भाई आठ गुना, ये तो नौ है, ये तो मल्टीप्लाई में है ही नहीं। तो ये वाला ऑप्शन क्या हो गया, डिस्कार्ड हो गया। इसमें ये फॉलो करेगा, ये अपन ने देख ही लिया। इसमें देखो, अभी ये मिल ही गया आंसर, तो आगे वाले क्यों देखे, आप प्रैक्टिस के लिए देख लेना। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं क्वेश्चन बोल रही हूँ, ठीक है, आप नोट कर लेना यदि नोट्स बना रहे हो तो। क्वेश्चन है, यदि भिन्न के अंश व हर में एक एक जोड़ दिया जाए, कोई भिन्न है, भिन्न क्या होती है, ऊपर अंश होता है नीचे हर होता है। इसमें बोल रहा है कि एक भिन्न में एक एक जोड़ दिया जाए, मतलब इसमें एक ऐड कर रहा है और इसमें भी एक ऐड कर रहा है, तो भिन्न एक बटे चार हो जाती है, होगी एक। यदि आंसर हर में दो जोड़ दिया जाए, अंश बटे हर, इसमें दो जुड़वा रहा है, दो दो, तो भिन्न कितनी हो रही है, एक बटे तीन हो रही है। तो आंसर निकालना है अपने को। ऑप्शंस दे रखे हैं। फर्स्ट ऑप्शन है एक बटे चार, सेकंड ऑप्शन है दो बटे ग्यारह, थर्ड ऑप्शन है five upon seventeen, last option है forty one upon seventy one. तो सीधा सा अपन पहले तो क्या करेंगे, इसका मतलब यदि अपन इक्वेशन से सॉल्व करें तो ये कितना हो जाएगा, यदि एक्स अपॉन वाई अंश और हर है तो कितना हो जाएगा, ये वाली इक्वेशन बनेगी एक one upon four. One upon four. दूसरी इक्वेशन क्या बनेगी, एक्स प्लस टू, वाई में भी दो जोड़ना है और ये बना वन अपॉन थ्री। इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप क्या करोगे, सॉल्व करोगे। वाई प्लस वन, इधर three x plus six equal y plus two. तो क्या four x minus y equal minus three, और इधर क्या बनेगा, three x minus y equal minus का फोर। तो इन दोनों को सॉल्व करके एक्स वाई की वैल्यू निकाल ली है, फिर अपने को भिन्न मिलेगी। अपन क्या करेंगे, सीधा सीधा देखेंगे भाई जो आंसर दे रखी है वो सिचुएशन सॉल्व, जो भिन्न दे रखी है वो सेटिस्फाई कर रही है या नहीं। दोनों में एक एक जोड़ो, मतलब पहले वाले में एक जोड़ेंगे, ऊपर वाले में दो, इधर आठ हो जाएगा, एक बटे चार तो हो रहा है ये तो, है ना, पहले वाली। फिर इसमें दो जोड़ो दोनों में, तो ये तीन बनेगा, इसमें ये बनेगा नाइन, तो वन अपॉन थ्री। तो सीधी सी बात है, पहला ऑप्शन ही करेक्ट हो गया, सेटिस्फाई कर रहा है। इसमें देखो एक एक जोड़ने पे क्या बन रहा है, एक बटे चार बन रहा है, नहीं बन रहा, थ्री अपॉन ट्वेल्व, एक बटे चार बन रहा है। दो दो जोड़ो, चार बटे तेरह, ये नहीं बन रहा, एक बटे तीन। ये वाला सेकंड वाली सिचुएशन सेटिस्फाई नहीं कर रहा, आगे वाले चेक कर लेना ऐसे ही, मतलब ऐसे क्वेश्चन में ऑप्शन देखने हैं। ठीक है, ऐसे दो तीन क्वेश्चन हो रहे हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है, एक भिन्न का अंश उसके हर से आठ अ, उसके हर से तीन अधिक है। भिन्न मान लो अंश है, अंश अपॉन हर, रिलेशन दे रखा है कि अंश उसके हर से आठ अधिक है। यदि मैं हर को मानूं, हर इक्वल एक्स है, तो क्या हो जाएगा, भिन्न का अंश उसके हर से तीन अधिक है। अंश हर से तीन अधिक है, हर को मैंने एक्स माना तो अंश तीन अधिक हो गया। ठीक है। यदि अंश में सात की वृद्धि की जाए, मतलब अंश में और बढ़ा दिया सात, तो क्या कर रहा है, हर में दो की कमी की जाए, हर माइनस टू, तो परिणाम दो प्राप्त होता है। ठीक है भाई, दो मिल गया। तो अंश व हर का योग पूछा है। अब इसमें हमें भिन्न नहीं पूछ- पूछी कि भाई भिन्न कितनी है, इसमें पूछा है योग। मतलब अपना जो मेथड था ऑप्शन वाला वो कैंसिल हो गया। योग पूछा है, भिन्न ना पूछ के। यदि भिन्न पूछी होती तो अपन क्या करते, सीधा देखते। भिन्न का अंश उसके हर से सात अधिक से तीन अधिक है। एक सेकंड एक सेकंड, मैंने मिस्टेक कर दिया। भिन्न का अंश उसके हर से तीन अधिक है। अंश तीन अधिक है मतलब, वेट ए सेकेंड, मेरे कंफ्यूजन हो रहा है इसमें। ये लाइन है कि एक भिन्न है जिसका अंश हर से तीन अधिक है। अंश तीन अधिक है तो अंश तो ये वाला ही होगा। देखते हैं इससे आंसर आता है नहीं आता। ये वाला फाइनल अपनी क्वेश्चन बनी, इसको सॉल्व करके देखते हैं पहले। मैं ये फाइव, दूसरा थर्टीन, तीसरा सेवनटीन और डी ऑप्शन दे रखा है नाइनटीन। देखते हैं। अपनी ये वाली बनी x plus ten upon x minus two equal to, तो इसको सॉल्व करेंगे तो x plus ten equal to x minus four हो जाएगा। इधर ये एक्स बन जाएगा, इधर बचेगा कितना, एक्स प्लस टेन एक्स, और इधर जाएगा फोर्टीन। ये फोर्टीन आया और इससे तीन अधिक है। यदि एक्स फोर्टीन है, ये कितना हो जाएगा सेवनटीन, दोनों का एडिशन कितना हो जाएगा। मतलब ये क्वेश्चन मैंने गलत लिख रखा है। ये इसमें क्वेश्चन आएगा उसका हर अंश से तीन अधिक है। ठीक है, क्वेश्चन ऐसे बनेगा ये। मैं वापस दे रही हूँ ये क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि एक भिन्न है जिसका हर उसके अंश से तीन अधिक है। हर अंश से तीन अधिक है। ठीक है, तो x यदि अपन ने अंश माना, हर क्या है इससे तीन अधिक, फिर आगे वाले सिचुएशंस क्या है। यदि अंश में सात की वृद्धि की जाए, अंश में सात ऐड कर दिया जाए और हर में दो की कमी की जाए, हर में दो कम कर दिया पहले से था, तो परिणाम दो प्राप्त होता है। तो इक्वल अपने को मिला दो। तो जो भिन्न है उसका योग ज्ञात करो, तो भिन्न निकालनी है पहले।
तो ये कितना हो जाएगा, एक्स प्लस सेवन, इधर x plus one equal to, पहले भिन्न निकालेंगे और उसके बाद में इन दोनों को अंश और हर को ऐड करेंगे। तो ये एक्स प्लस सेवन इक्वल क्या हो गया, टू एक्स प्लस टू हो गया। इधर क्या बनेगा, एक्स, इधर क्या बनेगा, फाइव, सेवन माइनस टू। तो यदि अपने पास एक्स की वैल्यू फाइव आ रही है तो भिन्न कितनी होगी, फाइव अपॉन एट। तो दोनों का ऐड करेंगे अंश और हर, तो कितना मिलेगा, five plus eight equal thirteen. Option option thirteen B, option B is correct. Okay, तो ऐसे वाले क्वेश्चन में यदि भिन्न का योग पूछ रखा है तो अपन क्या नहीं कर सकते, ऑप्शन नहीं देख सकते। यदि भिन्न होती तो अपन ऑप्शन देख सकते हैं। इसमें तो अपने को पूरी क्वेश्चन सॉल्व करनी ही पड़ेगी। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है, बट ये वाले क्वेश्चन थोड़े लेंदी हो जाते हैं। एक भिन्न है जिसके अंश व हर में एक घटा रहे हैं। सिचुएशन लिख रही हूं मैं, अंश व हर में एक घटा रहे हैं दिया जाए तो भिन्न एक बटे तीन हो जाती है यदि एक जोड़ दिया जाए दोनों में, अंश व हर में एक जोड़ दिया जाए तो भिन्न बता रहे हैं वन अपॉइंट टू हो रही है। तो भिन्न का योग ज्ञात करना है, फिर से अपने को पूरी कैलकुलेशन ही करनी पड़ेगी। सीधे से मान लो वो भिन्न क्या है, एक्स अपॉन वाई है, दोनों में एक एक घटा रहे हैं तो एक बटे तीन बन रही है, और एक एक जोड़ रहे हैं तो क्या बन रहा है, एक बटे दो बन रहा है। योग पूछा है भिन्न का, ठीक है। तो पूरा कैलकुलेशन आएगा, ये कितना हो जाएगा, थ्री एक्स माइनस थ्री, इधर वाई माइनस वन, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस वाई, इधर बनेगा टू। इसको सॉल्व करो क्रॉस मल्टीप्लाई से, ये two x plus two equal y plus one, इधर क्या बनी two x minus y equal minus one. तो ये एलिमिनेशन मेथड या किसी से भी अपन सॉल्व कर सकते हैं। तो इधर क्या कर रही हूँ मैं, two x minus y minus one eliminate कर रही हूँ, ये माइनस ये प्लस ये प्लस, इधर क्या बचा एक्स, इधर ये कैंसिल हो गया, इधर क्या बचा थ्री, तो एक्स की वैल्यू थ्री आ गई, ठीक है। यहाँ से वाई की वैल्यू निकाल लो, इससे निकाल लो एक्स की value three, two into three minus y equal minus one, ये सिक्स हो गया, minus y equal minus one, तो ये कितना हो जाएगा, वाई इक्वल कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो वो भिन्न कितनी आ गई, थ्री अपॉन सेवन। इसका योग करेंगे तो three plus seven equal ten. Done.
तो प्रतिशत, सॉरी प्रतिशत का नाम आ गया, क्या बोलते हैं ये फ्रिक्शन। फ्रिक्शन के ऑलमोस्ट क्वेश्चन इतने ही थे, बाकी और जो क्वेश्चंस हैं उनमें एवरेज, परसेंटेज एंड ये सब इंक्लूड है, तो वो अपन सबसे लास्ट में करेंगे जब भी ये वाला सेकेंडरी लेवल का जो भी अपना पोर्शन है 1ST GRADE का ये खत्म नहीं हो जाएगा। जो खत्म होगा उसके लास्ट ये वाले क्वेश्चन करेंगे, पाँच सात क्वेश्चन और बचे हैं। तब तक ये एवरेज वाले क्वेश्चन मैं छोड़ रही हूँ आज तक, मतलब अभी तक परसेंटेज, सॉरी फ्रिक्शन का जो भिन्न वाला टॉपिक था वो यहाँ तक खत्म कर रही हूँ। नेक्स्ट अपना होगा संख्या पत्ती, नंबर सिस्टम। ठीक है, नेक्स्ट वाला टॉपिक कल का ये रहेगा। आज के लिए इतना ही।